Hello friends, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे agricultural channel ecohill agri में। फ्रेंड्स, आज हम लोग प्लांट्स के बारे में थोड़ा स्टडी करते हैं कि प्लांट्स आखिर ग्रो कैसे होता है। जैसे हम लोग मैच्योर होते हैं, ग्रो होते हैं, तो हमारे सेल भी डेवलप होते हैं, ऑर्गन डेवलप होता है और हमारे बॉडी के अंदर कुछ हार्मोन्स रिलीज होते हैं। यानी एक तरीके से बोल ले तो हमारे बॉडी में developement होती है। ठीक हमारी तरह ही प्लांट्स भी जब मैच्योर होते हैं, जब उनमें growth होती है तो उनमें भी कुछ developement होती है, कुछ चेंजिंग आती है। तो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, discuss करेंगे कि प्लांट्स में कैसे growth होती है और कैसे उनमें developement भी होती है। यानी growth and development in plants के बारे में आज हम discuss करेंगे, सीखेंगे कुछ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्लांट्स के growth and developement को जानने से पहले हमें ये जानना आवश्यक है कि आखिर growth and developement किसे कहते हैं। उससे पहले हम लाइफ के कुछ यूनिट के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहला यूनिट है, सबसे छोटा यूनिट है सेल। सेल से बनता है टिश्यू, टिश्यू से बनता है ऑर्गन, एंड ऑर्गन से बनता है organ system, and then last में बनता है ऑर्गन सिस्टम से बॉडी हमारा। अब growth का मतलब कि किसी भी लिविंग थिंग्स के या फिर लिविंग ऑर्गेनिजम्स के सेल के नंबर इंक्रीज हो जाए, सेल के साइज में इंक्रीजमेंट हो जाए, उनके ऑर्गन्स इंक्रीज हो जाए या फिर पूरा का पूरा बॉडी ही इंक्रीज हो जाए। और एक बार जब इंक्रीज हो जाए देन वो फिर डिक्रीज ना हो। तो अब इसका डेफिनेशन देख लेते हैं। Growth is the irreversible increasement in the number and size of the cell, organs और whole body of an living organisms. अब इरिवर्सिबल इंक्रीजमेंट का मतलब क्या होता है, समझाता हूँ। इरिवर्सिबल का मतलब एक बार जब चेंज हो गया तो हो गया, फिर दोबारा पहले की तरह नहीं होगा। यानी एक बार हमारा बॉडी ग्रो हो गया देन हम पहले की तरह नहीं बन सकते हैं, हमारा growth रिवर्स में नहीं जा सकता है, यानी इरिवर्सिबल। अब एक सबसे इम्पोर्टेंट बात कि अगर हमारा growth होता है, अगर हमारा बॉडी ग्रो होता है, देन हमारा एक एक सेल ग्रो होगा, एक एक ऑर्गन ग्रो होगा, हमारा बॉडी का एक एक पार्ट ग्रो होगा। अब समझते हैं कि developement क्या होती है। developement का मतलब कि किसी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के पूरे लाइफ साइकिल में कैसा भी चेंज को developement कहते हैं। एक बार फिर से समझ लेते हैं कि developement का मतलब क्या होता है कि किसी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के, किसी भी लिविंग थिंग्स के पूरे लाइफ साइकिल में कैसा भी चेंज, छोटा से छोटा भी चेंज developement कहलाता है। अब हम अगले टॉपिक पर चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा stages of cellular growth in plants. यानी प्लांट्स जब मैच्योर होने लगेगा, जब उसका growth होने लगेगा, मैंने पहले ही बताया है कि जब कोई living organisms, living things grow होगा, देन उसका एक एक बॉडी का पार्ट, यहाँ तक कि एक एक सेल भी ग्रो होगा। तो प्लांट्स जब ग्रो होगा देन उसका एक एक सेल भी ग्रो होगा।
तो इस टॉपिक पर हम यही सारी बातें डिस्कस करेंगे कि प्लांट्स का जो सेल होता है वो कैसे ग्रो होता है, कितने स्टेजेस होते हैं उनके ग्रोथ के। प्लांट्स जब ग्रो होता है, जब मैच्योर होता है, तब उसके सेल का भी ग्रोथ होता है। प्लांट्स के सेल का ग्रोथ मेनली तीन स्टेज में होता है। सबसे पहला स्टेज है सेल डिवीजन, सेकेंड स्टेज है cell enlargement and third and last stage है सेल डिफ्रेंसिएशन। एक बार फिर से देख लेते हैं। प्लांट्स जब ग्रो होगा, जब वो मैच्योर होगा, तब उसका सेल भी ग्रो होगा, ठीक। अब प्लांट्स का जो सेल होगा वो कितने स्टेज में ग्रो होगा? मेनली थ्री स्टेज में। कौन कौन सा? पहला स्टेज है सेल डिवीजन, सेकेंड है सेल इनलार्जमेंट एंड थर्ड है सेल डिफ्रेंसिएशन। अब हम एक एक करके तीनों स्टेजेस को समझने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट है सेल डिवीजन। सेल डिवीजन का मतलब एक सेल है, ठीक, वह डिवाइड हुआ, डिवाइड होकर दो सेल बना, यानी एक सेल से दो बना, फिर दो से चार सेल बनेगा, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, यानी नंबर ऑफ सेल यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है। सो इस स्टेज में, फर्स्ट स्टेज में, यानी सेल डिवीजन स्टेज में नंबर ऑफ सेल बढ़ जाएंगे, इंक्रीज हो जाएंगे। अब यहाँ पर मेन क्वेश्चन ये है कि सेल आखिर डिवाइड होगा कैसे, कैसे होता है सेल डिवाइड? दो से चार, चार से आठ। सेल डिवाइड होगा यहाँ पर माइटोसिस प्रोसेस से। किस प्रोसेस से? माइटोसिस प्रोसेस से। ओके, अब सेकेंड स्टेज पर आते हैं। सेकेंड स्टेज है हमारा सेल, सेल इनलार्जमेंट, मतलब सेल का जो साइज है वह इंक्रीज हो जाता है, लार्ज हो जाता है, बढ़ जाता है। सेल का साइज बढ़ेगा यानी उसका एरिया बढ़ेगा, वह ज़्यादा एरिया को कवर करेगा। मतलब इस स्टेज में सेल का एरिया बढ़ता है, सेल का साइज बढ़ता है, सेल लार्ज होता है, यानी सेल इनलार्जमेंट। लास्ट स्टेज है सेल डिफ्रेंसिएशन। सेल डिफ्रेंसिएशन का मतलब सेल का स्ट्रक्चर ही चेंज हो जाता है और वह वन सेल टाइप से दूसरे सेल टाइप में चेंज हो जाता है। सेल टाइप का मतलब कि सेल के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, such as muscle cell, skin cell etcetera. यानी इस स्टेज में, लास्ट स्टेज में वन टाइप ऑफ सेल से another, another type of cell में चेंज हो जाता है। तो हम अपने वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। होप आपको ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।